हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि यूजफुल रहेंगे junior office assistant IT post code 903 के लिए और अन्य कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए, जिसमें जो है सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, सी भाषा की खोज किसने की है? तो इसका जो आंसर है वो है डेनिस रिची। डेनिस रिची द्वारा जो है सी लैंग्वेज की जो है इन्वेंशन की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो सी भाषा का जो है आविष्कार कब किया गया था, कब ये विकसित की गई थी? तो ये जो है 1972 में जो है इसकी इन्वेंशन की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सी प्रोग्राम किसकी मदद से मशीनी भाषा में परिवर्तित हो जाता है? तो सी प्रोग्राम को हम मशीनी लैंग्वेज में कन्वर्ट करते हैं by using a compiler. Next question की बात करेंगे, एक सी वेरिएबल किससे शुरू नहीं हो सकता? तो ये जो है अल्फ़ाबेट से शुरू नहीं होता है और कभी भी नंबर से शुरू नहीं हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट रहेगा। निम्नलिखित में कौन सा सी के अरिथमेटिक इंस्ट्रक्शन की प्रयोग होता है? तो देखेंगे ये जो है ब्रैकेट जो है इस तरीके से जो है अरिथमेटिक इंस्ट्रक्शन के लिए प्रयोग होता है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो निम्न में से फोर लूप कितनी बार चलाया जा सकता है? तो फोर लूप जो है इन्फानाइट टाइम जो है हम इसे चला सकते हैं। डेनिस रिची का जन्म कहाँ हुआ था? तो देखेंगे कि इनका जो जन्म है वो है बोर्नविले न्यूयॉर्क यूएसए में जो है ये जन्मे थे डेनिस रिची। और बात करेंगे निम्न में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम डेनिस रिची द्वारा बनाया गया था? तो डेनिस रिची ने जो है यूनिक्स बनाया था और I think ये जो है 1969 में जो है इसका इन्वेंशन किया गया था। बात करेंगे स्ट्रिंग, स्ट्रिंग क्या है? तो ये जो है करेक्टर का एक समूह है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है स्ट्रिंग के रिलेटेड सही रहेगा। बात करेंगे if else की, if else condition को उपयोग क्यों करते हैं? तो ये जो है एक कंडीशन को चेक करने के लिए जो है हम if else condition का जो है इस्तेमाल करते हैं। एंट्री कंट्रोल लूप कौन सा लूप होता है? तो ये जो एंट्री कंट्रोल लूप है ये फॉर लूप का एग्जाम्पल है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, initial value, test condition, increment या डिक्रीमेंट, ये किस लूप का सिंटैक्स है? ठीक है, तो ये जो है फॉर लूप के जो सिंटैक्स हैं। निम्नलिखित में कौन सा स्विच केस को चेक नहीं कर सकते? स्विच केस को कौन से चेक नहीं कर सकते हम? तो फ्लोट जो है इसे हम चेक नहीं कर सकते, जबकि करैक्टर, इंटीजर और एनम को जो है हम चेक कर सकते हैं। किसी भी कंडीशन को देखने के लिए किस स्टेटमेंट का उपयोग करते हैं? तो देखने के लिए हम जो है if condition का इस्तेमाल करते हैं, तो if statement का इस्तेमाल करते हैं किसी भी कंडीशन को देखने के लिए। बात करेंगे निम्न में से कौन सा लूपिंग स्टेटमेंट नहीं है? फॉर लूप है, वाइल लूप है, do loop है, जबकि जो है स्विच एक लूपिंग स्टेटमेंट नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी जो इसका करेक्ट आंसर रहेगा। फॉर लूप है तो फॉर लूप जो है एंट्री कंट्रोल लूप है, तो ऑप्शन नंबर ए जो इसका है आंसर रहेगा।
निम्न में से एरे की सबसे छोटा एलिमेंट क्या है? एरे का जो सबसे छोटा एलिमेंट है वो है लोअर बाउंड, तो option number A right answer रहेगा। एरे कितने प्रकार के होते हैं? देखेंगे एरे जो है दो प्रकार के एरे हमें देखने को मिलते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। निम्न में से सी में एरे किस तरह का डाटा टाइप है? तो ये जो सी है, सी सी में जो है देखेंगे ये डिराइव्ड डाटा टाइप का एग्जाम्पल है। निम्न में से पॉइंटर को डिक्लेयर करने के लिए किस साइन का उपयोग करते हैं? तो पॉइंटर को डिक्लेयर करने के लिए एस्टेरिक का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। पॉइंटर क्या है? पॉइंटर जो है वेरिएबल जो दूसरे वेरिएबल के एड्रेस को स्टोर करता है तो उसे ही हम पॉइंटर कहते हैं और इसे डोनेट किया जाता है स्टार से। बात करेंगे निम्न में से एंड कौन सा ऑपरेटर है, ठीक है, तो ये जो है एड्रेस ऑपरेटर का एग्जाम्पल है एंड। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, सी में जो है साइज ऑफ क्या है? तो साइज ऑफ जो है एक ऑपरेटर का एग्जाम्पल है। एक एल्गोरिथम का ग्राफिकल और डायग्राम के रूप में जो है प्रस्तुतिकरण यानी रिप्रेजेंटेशन क्या कहलाता है? तो इसे जो है हम फ्लो चार्ट कह, कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी या दो इसका राइट आंसर रहेगा। बात करेंगे सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज किस तरह की लैंग्वेज है, तो ये जो है प्रोसीजरल लैंग्वेज है। C is a procedural language, option number A जो है इसका राइट आंसर रहेगा। निम्न में से किस ऑपरेटर का उपयोग ऑपरेंड्स की वैल्यू को कंपेयर करने के लिए किया जाता है? तो ये जो है रिलेशनल ऑपरेटर का इस्तेमाल जो है ऑपरेंट की वैल्यू को कंपेयर करने के लिए किया जाता है। ऑपरेटर एंड का प्रयोग किया जाता है, तो ये जो है बिट वाइज एंड के लिए जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है एंड ऑपरेटर का, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। करेक्टर वेरिएबल करेक्टर वेरिएबल का साइज कितना होता है? तो एक बाइट जो है करेक्टर बाइट का जो साइज होता है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। जबकि ब्रेक स्टेटमेंट का प्रयोग किया जाता है, तो ये जो है करंट आइटरेशन को क्विट करने के लिए जो है ब्रेक स्टेटमेंट का प्रयोग सी लैंग्वेज में किया जाता है। कौन सा हेडर फाइल जो है मैलॉक और कैलॉक फंक्शन का प्रयोग करता है? तो ये जो है एस टी डी लिब जो है डॉट एच जो है ये इसका आंसर है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। निम्न में से कौन सा लॉजिकल ऑपरेटर नहीं है? तो एंड जो है लॉजिकल ऑपरेटर नहीं है, जबकि डबल एंड और इस तरीके से जो है ये लॉजिकल ऑपरेटर का एग्जाम्पल है। और बात करेंगे निम्नलिखित में से कौन स्विच केस स्टेटमेंट को चेक नहीं करते। पहले इसका जो है क्वेश्चन हम जा, जान चुके हैं इसका राइट आंसर, तो फ्लोट इसका जो है राइट आंसर रहेगा। और data sorry short data type को स्टोर करने में कितना साइज लेता है? तो दो बाइट जो है शॉर्ट डाटा टाइप के लिए होता है, जबकि लॉन्ग डेटा टाइप का जो स्टोरेज साइज है वो चार बाइट के बराबर होता है। शॉर्ट के लिए दो बाइट और लॉन्ग के लिए चार बाइट।
जबकि डबल डेटा टाइप का जो है स्टोरेज साइज पूछा गया है तो ये जो है आठ बाइट इसका राइट आंसर रहेगा। और बात करेंगे डबल डेटा की, लॉन्ग डबल की, जो लॉन्ग डबल डेटा टाइप का स्टोरेज साइज है वो दस बाइट के बराबर है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है राइट आंसर रहेगा। जबकि एस टी एल का पूरा नाम पूछा गया है तो इसका जो है सिंपल टेम्पलेट लाइब्रेरी जो है इसका राइट आंसर रहेगा। और सी लैंग्वेज में कितने कीवर्ड्स होते हैं, तो सी लैंग्वेज में कुल मिला के जो है बत्तीस कीवर्ड आपको देखने को मिलेंगे। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। और निम्न में किस ऑपरेटर की प्रायोरिटी सबसे कम है, तो ये जो ऑप्शन नंबर डी है इसकी जो प्रायोरिटी सबसे कम है, ऑपरेटर की प्रायोरिटी सबसे कम है, तो option number D right answer रहेगा। उम्मीद है आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो जरूर से वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी वीडियो शेयर करें और ज़रूर से कमेंट करके बताएं कि नेक्स्ट वीडियो जो है कौन से टॉपिक पे आप चाहते हैं। Thank you and have a good day.